सभी को नमस्कार। careerfirst चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं, परीक्षा बहुत करीब है और किसी भी तरह का आलस्य दिखाए बिना आप बिल्कुल जी जान से जुटे रहिए। यही मेहनत आपको सफलता के द्वार तक अवश्य ही लेके जाएगी। और सुनने में आया है, हो सकता है कि इसी सप्ताह आप सबके एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए जाएं, तो पूरी तरह से जुट जाइए, रात दिन एक करके लग जाइए। ये मैटर आज का 80 शब्द प्रति मिनट होगा। मैटर बहुत ही अच्छा है, बहुत ध्यानपूर्वक लिखिएगा। इस तरह के मैटर परीक्षा में आने के चांसेस बहुत रहते हैं। एक बार दो बार अच्छे से लिख के प्रैक्टिस करिए, इसकी हिंदी ज़रूर बनाइए। यस, रेडी, स्टार्ट। मान्यवर गांधी जी साधनों की पवित्रता में विश्वास करते थे। वे साधन और साध्य को अविभाज्य मानते थे। गांधीवाद मैकियावेली के इस नैतिक सिद्धांत साध्य से ही साधन का औचित्य निश्चित हो जाता है के कायल थे। उनका मानना था कि उचित साध्य के लिए उचित साधन को ही अपनाना चाहिए। गांधी जी ने साधनों की तुलना बीज से की और साध्य की तुलना एक वृक्ष से की। साधन और साध्य में सहसंबंध है जो बीज और वृक्ष में है। वे व्यक्तिगत जीवन और सार्वजनिक जीवन के लिए नैतिकता की एक ही पद्धति में विश्वास करते थे। राजनीतिक एवं सामाजिक जीवन में नैतिकता को समाहित कर देना गांधी के दर्शन की सुदृढ़ विशेषता थी। सत्य, अहिंसा और साधनों की पवित्रता को वे जहां व्यक्तिगत जीवन के लिए अनिवार्य समझते थे, वहां सामाजिक जीवन के लिए भी वे इन्हें अपरिहार्य मानते थे।
राजनीति को वे नैतिकता से अलग करके नहीं देखते थे। उनकी कथनी और करनी में अंतर नहीं था। वे जो कुछ कहते थे उसे करते भी थे। उनके जीवन में कई ऐसे अवसर आए जबकि अपने सिद्धांतों के परिपालन में वे अकेले पड़ गए, लेकिन वे अपने मत पर दृढ़ रहे। 1920 में लोकमान्य तिलक के महाप्रयाण के बाद जब उन्होंने देश का नेतृत्व संभाला तो अहिंसा को ही स्वतंत्रता आंदोलन का हथियार बनाया। उनके नेतृत्व में चल रहे जन आंदोलन का स्वरूप जब भी हिंसात्मक हुआ, उन्होंने इस आंदोलन को ही स्थगित कर दिया। गांधी जी लोगों से कहा करते थे, आप यह कह सकते हैं कि अहिंसक क्रांति हो ही नहीं सकती। ज्ञात इतिहास में ऐसा हुआ भी नहीं है। मेरी अभिलाषा है कि मैं एक दृष्टांत प्रस्तुत करूं और मेरा देश अहिंसा के माध्यम से स्वतंत्रता प्राप्त कर मेरे स्वप्न को साकार करे। मैं अहिंसा की बलि देकर अपने देश की स्वतंत्रता का क्रय नहीं करूंगा। दुनिया ने देखा कि गांधी का स्वप्न पूरा हुआ और इतिहास में एक मिसाल कायम हुई। राजनीति में नैतिक साधनों द्वारा दुराचार एवं उत्पीड़न का विरोध करने के लिए गांधी जी ने सत्याग्रह का मार्ग अपनाया। उनका विचार था कि अन्याय तभी फलता फूलता है जबकि हम उसके साथ सहयोग करते हैं। यदि हम इसके साथ असहयोग करें तो यह अधिक दिनों तक जिंदा नहीं रह सकता। सत्याग्रही का उद्देश्य अपने विरोधी का नाश करना न होकर उसमें मानसिक परिवर्तन लाना होना चाहिए, जिससे वह अन्याय का मार्ग छोड़ दे। उसके अनुसार मनुष्य के अंतस्तल में स्थित सत्य विषयक गुप्त निश्चय ही सत्याग्रह की बुनियाद है। धन्यवाद।